हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में तीन महत्वपूर्ण जानकारियां आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। बढ़ी हुई पेंशन एक तारीख से, पेंशन में 20% से लेके 100% तक की वृद्धि, एक्स पे बासठ सौ केस फिर फंसा और ECHS रेफरल पॉलिसी पर एक अपडेट आई है जिसके बारे में आप सभी को जानना ज़रूरी है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, यहाँ पर आपको जो जानकारी मिलती है वो लेटेस्ट जानकारी होती है और किसी भी जानकारी को तोड़ मरोड़ कर या हम कहें कि बार-बार रिपीट करके नहीं दिखाया जाता है। तो अगर आप मेरे चैनल से जुड़ते हैं तो आप अपने जितनी भी जानकारी हैं उनसे अप टू डेट रह सकते हैं, जिनसे आपको बेनिफिट हो सकता है। सबसे पहले देखिए बात करते हैं हम यहाँ पर, यह है सुप्रीम कोर्ट से रिट पिटीशन 126 ऑफ 2024, जो है welfare association of retired mechanics of Indian navy. इसमें देखिए आप, अ, सुशील कुमार चौधरी जी हैं, उनका भी केस है। अगर हम बात करें जो टेक्निकल एयर वेटरन्स एसोसिएशन है, उन्होंने भी केस डाला हुआ है और उस केस की जो सुनवाई थी उसके बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ। यहाँ पर जो बेंच थी उसको लीड कर रहे थे ऑनरेबल जस्टिस, कह सकते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उसके बाद justice J B Pardiwala and justice Manoj Mishra. लेकिन यहाँ पर अभी 8 नवंबर को जो है just chief justice of India retire हो जाएंगे, तो ऐसी स्थिति में अब जो ये बेंच है बदल जाएगी। तो अब यहाँ पर जो बात कर सकते हैं, ये जो केस था अभी कंप्यूटर जनरेटेड जो डेट्स है 25/11/2024 दिखा रहा है, यानी देखिए एक साल से ज़्यादा हो चुका है और सही से देखें तो इस पर कोई भी एक पॉजिटिव आउटकम नहीं आया है, ना ही कोई सही से सुनवाई हुई है। 25 तारीख इसमें कंप्यूटर जनरेटेड दिखा रहा है। अब इसमें कितना टाइम लगेगा, बेंच में क्या बदलाव होगा, वो आपको देखना होगा, क्योंकि OROP 3 भी आ चुका है, लागू भी हो चुका है, लेकिन जो एक्स पे वाला केस है वो ऐसा वहीं का वहीं रुका हुआ है। तो इसको लेकर जो भी अपडेट होगी वो आपके साथ जरूर शेयर की जाएगी। अभी देखिए फिलहाल ये ठंडे बस्ते में दिखाई दे रहा है। बात करते हैं clarification on revise guidelines for referral process in ECHS। तो देखिए 4 अक्टूबर को जो ECHS का एक लेटर आया था उसमें पैरा टू पॉइंट सी में कुछ ऐसी चीज़ थी जो यहाँ पर परेशानी क्रिएट कर रही थी, क्लियर नहीं थी, तो उसका क्लैरिफिकेशन यहाँ पर दिया गया है। Investigation and treatment procedure advised by specialist of empanelled hospital after referred by ECHS। तो it is clarified that as a measure to help veteran, veteran को हेल्प करने के लिए, उनको परेशान होने से बचाने के लिए हम बहुत सारे मल्टीपल टाइम्स में पॉलीक्लिनिक्स में आते हैं। Then to come back multiple times to polyclinics in the same referral Hospital may conduct all the test including CT scan, MRI, PET scan और any other investigation costing over rupees three thousand. These tests have to be prescribed by the super specialist और specialist of the empanelled hospital. यानी अगर जब आप आते हैं तो आप ये सारे टेस्ट जो तीन हज़ार से ज़्यादा के हैं वो कर सकते हैं, लेकिन उस पर जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं या सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं उनके प्रिस्क्रिप्शन के बाद में ही करना है। और यहाँ पर एक हिदायत दी गई है कि आप वही चीज़ कराएं, वही टेस्ट कराएं जो ज़रूरी है। No unnecessary test to be prescribed और done, all this referral is valid for three months. और ये जो रेफरल प्रोसीजर है ये तीन महीने के लिए वैलिड है। Empanelled hospitals are requested to follow the guidelines and any clarification on the same can be sought from the office. तो आप देखिए यहाँ पर इन्होंने ECHS रीजनल पार्क का हवाला दिया है, आप वहाँ पर उनके कॉल करके मेल करके पूछ सकते हैं कि सर इसमें क्या है, कुछ कुछ समय में अगर नहीं आता है तो। अब चलते हैं तीसरी बड़ी जानकारी की तरफ, ये है आपको एडिशनल पेंशन को लेकर। देखिए सरकार ने 18 अगस्त अक्टूबर 2024 को एक ऑफिस मेमोरेंडम निकाला जिसमें उन्होंने बताया कि देखिए जो 20%, 30%, 40, 50 और 100% एडिशनल पेंशन है 80 साल से शुरू होती है। वो आपकी जो बर्थ डेट है, मान लीजिए कि आप 22 अप्रैल को हो रहे हैं पूरे 80 साल के, तो आपको 1 अप्रैल से ही एडिशनल पेंशन मिलेगी। यानी उस महीने का जो आपका बर्थ ईयर है उस मंथ से पहली तारीख से आपको बढ़ी हुई पेंशन मिलेगी, यानी एटीएथ ईयर के उस महीने में। ऐसा नहीं है कि 79 ईयर्स कंप्लीट हो गए आपको अगले दिन से ही जो है एडिशनल पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी। जी नहीं, जो आपका मंथ है डेट ऑफ बर्थ का, उस मंथ की पहली तारीख से आपको एडिशनल पेंशन शुरू होगी। तो यहाँ पर देखिए नीचे इन्होंने एग्जाम्पल देके भी समझाया था कि मान लीजिए कि किसी का 20 अगस्त 1942 था, ऐसी स्थिति में 1 अगस्त 2022 से उनकी पेंशन शुरू होगी। ऐसा नहीं है कि आप कहें कि भैया हम 79 इयर्स के हो चुके हैं 2021 में ही, तो आप जो है 23 सितंबर 2021 से ही हमें एडिशनल पेंशन दे दीजिए बढ़ाकर, ऐसा नहीं है। ये यहाँ पर इन्होंने क्लियर किया है। इसलिए देखिए सारी चीज़ें यहाँ पर after completion of 80 years of age और above by a retired government servant, यानी ऐसा नहीं है कि जैसे ही आप एट्टीएथ ईयर में प्रवेश करेंगे जब आपके 80 साल कंप्लीट हो जाएंगे, ये यहाँ पर साफ-साफ मेंशन किया गया है। तो ये थी प्रमुख जानकारियाँ। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।